आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट की रेसिपी। आज हम बनाएंगे ओट्स का डोसा। इसे बनाना बहुत ही इजी है, झटपट बन जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, और साथ ही में ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है क्योंकि हम इसे ओट्स से बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कप ओट्स, जो नॉर्मल मार्केट में आपको ये आसानी से मिल जाते हैं, सिंपल वाले हैं। आप चाहें तो जो मसाला ओट्स है वो भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे एक से डेढ़ कप के करीब, और इसे हम 10 मिनट के लिए भिगो देंगे क्योंकि हमें इसका पेस्ट बनाना है तो इसलिए इसका भीगना बहुत ज़रूरी है। तो थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं। तो एक से डेढ़ कप पानी डालने के बाद अब हम इसे ढक देते हैं 10 मिनट के लिए। और 10 मिनट के बाद आप देखेंगे यहाँ पे ओट्स फूल के डबल हो गए हैं। अब हम इसका पेस्ट बनाएंगे। तो अगर आपको यहाँ पे पानी इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है तो आप इसका पानी निकाल सकते हैं, उस पानी को आप फेंकें ना। अगर आप नॉर्मली घर में आटा गूंद रहे हैं तो उसमें वो पानी यूज़ कर सकते हैं। अब जार में हम इसे डालेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास छोटा जार है, आप चाहें तो बड़े जार में इकट्ठा सारा एक साथ पीस सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच सूजी, साथ ही में थोड़ी सी हरी मिर्च और एक टुकड़ा हम अदरक का डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे दही। तो मैंने आधा कप यहाँ पे दही लिया है। ये सारा दही हम इसमें यूज़ करेंगे, लेकिन थोड़ा-थोड़ा करके करेंगे। दही डालने के बाद पानी नहीं डालेंगे, ऐसे ही इसको पीस लेंगे। और ये देखिए यहाँ पे ही हमारा पेस्ट बन के रेडी है, बढ़िया से पिसा है। इसे हम निकाल लेते हैं और बाकी ओट्स को भी हम इसी तरीके से पीस लेंगे। बस आपको ध्यान रखना है इसमें पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। बाकी दही भी डाल देंगे और फिर से हम इसको पीस लेते हैं। ये देखिए सारा बैटर हमारा रेडी है और आप देख सकते हैं जो इसकी कंसिस्टेंसी है बिल्कुल परफेक्ट है। अगर यहाँ पे आपको थोड़ा सा पतला लग रहा है तो आप इसमें और सूजी डाल सकते हैं, लेकिन अभी हम इसमें डालेंगे चावल का आटा दो बड़े चम्मच, साथ ही में नमक डाल देंगे आधा छोटी चम्मच और बेकिंग सोडा हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच। तो ध्यान रखें बेकिंग सोडा आपको इसमें ज़रूर ऐड करना है। तो सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बोला, अगर आपको यहाँ पे पानी इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, बैटर थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, तो आप इसमें चावल का आटा या सूजी और ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे यहाँ पे इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अब चलते हैं डोसा बनाने के लिए। तो उसके लिए पहले डोसे तवे को हल्का सा गर्म कर लेंगे, उस पर डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और किसी भी गीले कपड़े से पहले इसको साफ़ कर लेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे गैस की फ्लेम को आपको बिल्कुल लो ही रखना है। अब बीच में हम बिल्कुल बैटर डालेंगे और जिस तरीके से नॉर्मली डोसा हम बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही बनाएंगे। तो पहले बैटर को एक बार अच्छे से मिक्स कर लें।
और अब इस तरीके से हम इसे जल्दी जल्दी घुमाएंगे। तो बहुत ज़्यादा मोटा आपको नहीं बनाना है, नहीं तो वो चीला बन जाएगा, थोड़ा सा सॉफ्ट बनेगा। अगर आपको थोड़ा सा crispy dosa चाहिए तो थोड़ा सा पतला बनाएं। और इस तरीके से फैलाने के बाद गैस की फ्लेम को आपको मीडियम टू हाई कर देना है। उसके बाद आप देखेंगे हल्का हल्का ये सिक चुका है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हम ऑयल लगा लेंगे। आप चाहें तो बिना ऑयल के भी इसको बना सकते हैं। बस बनाना आपको थोड़ा सा पतला है। अगर क्रिस्पी चाहिए और अगर आपको थोड़ा सा सॉफ्ट डोसा चाहिए तो आप मोटा बना सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पे ये डोसा अच्छे से सिक चुका है और बहुत ही क्रिस्पी बना है। इसी तरीके से बाकी सारे ओट्स के डोसे हम बना के रेडी कर लेंगे। तो मैं इसे सर्व कर रही हूँ आलू मसाला के साथ और कोकोनट चटनी के साथ। ये आलू मसाला के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर इसकी रेसिपी आपको देखनी है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट लेके बताइए, ये रेसिपी आपके साथ मैं ज़रूर शेयर करूँगी। तो आज की मेरी वीडियो आपको कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही में वीडियो को लाइक शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। तो हम जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।